दोस्तो स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में आज की इस वीडियो में हम Unmanned LCA Takas concept के बारें बात करेंगे जो कि एक AI बेस्ट Unmanned LCA Takas Fighter Jet होने वाला है जो कि हमारे AMCA Fighter Jet के लिए एक Unmanned Wingman के तोर पर भी एक्ट कर सकता है दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि आज की एज में सबसे ज़्यादा बड़ी टेकनोलोजिकल अडवास्मेंट AI के शेतर में है जाने की आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के शेतर में है इसी टेकनलोजी के इस्तेमाल से नए नए अडवांस ड्रोन्स डिवेल्प किया जा रहे हैं जिसकी मदद से अभी हुमन इन्वाल्मेंट को बहुत कम किया जा रहा है जिससे फ्यूचर के वारफेर में एक इनसान को जान नहीं गवानी पड़ेगी बलकि उसकी जगें मशीने युद लड़ेंगी इसी बात को लेकर हमारा देश भी एक नए प्रोजेक्ट के उपर काम कर रहा है हमारा देश एक ऐसे अन्मेंड वेरियन्ट को बनाने वाला है जिसमें हुमन इलिमेंट को बिलकुल खत्म कर दिया जाएगा और ये एक क्राफ्ट खुद एक हंटर किलर ड्रोन के तोर पर भी काम कर पाएगा और इसके साथ ही ये इन्फरमेशन को भी कलेक्ट कर पाएगा जैसे कि इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस, एंड रिकंसेंस मिशन्स कर पाएगा अब ही हमारा देश एक इंडेजनस, एई ड्रेवन, अन्मेंड एलसी तेजस कॉंसेप्ट के उपर काम कर रहा है जो कि हमारे नेक जिनरेशन फाइटर जैट्स को बनाने के लिए बहुत काम आएगा इस कॉंसेप्ट को एक लो कॉस्ट आप्शन के तौर पर डिवेल्प किया जा रहा है जिसमें इस एक क्राफ्ट को एक मैंड एक क्राफ्ट के साथ डिप्लॉय किया जाएगा जिसके साथ मिलकर जहां तो यह एक कॉंप्लिमेंटरी एसेट के तौर पर काम करेगा और यहां यह एक डिकॉय के तोर पर काम करेगा जिससे कि एक मैंड जाने की एक हुमन पालिट दोरा उड़ाए जाने वाले एक क्राफ्ट को ओफेंसिव एड फेंस सिस्टम से प्रड़क्ट किया जा सके ऐसी जानकारी है कि इस प्रजेक्ट में दो फेसे होने वाले हैं इसके पहले फेस में एक नेटवर्क एनेबलड अनमैंड ऐलसी तेजस फईट रिजेट बनाए जाएगा जो कि मैंड एक क्राफ्ट के साथ मिलकर एक फोर्स मल्टिपलार के तोर पर काम करेगा और यह अनमैंड विंग मैंड के तौर पर काम करेगा जिसे कि डेंजरिस मिशन में Ground controller की मदद से control करकर manned aircraft के crew को protect किया जा सकेगा इसे एक arm drone की तरह ही ground से control किया जा सकेगा और ये अपनी air to air missiles को भी fire कर पाएगा और इसके साथ ही ये air to ground munitions को भी fire कर पाएगा यानि कि ये दूसरे aircraft के जैसे ही हर तरहें के missions कर पाएगा इसका दूसरा फेस होगा एक जादा AI-driven एक क्राफ्ट जो कि human crew से बहुत कम inputs लेगा और ये खुद take off भी कर पाएगा और land भी कर पाएगा और सबी missions खुद कर पाएगा और इसे बहुत कम human input की जूर्थ होगी हमारे देश का AMC fighter jet पहला ऐसा fighter jet होने वाला है जो कि ऐसे एक क्राफ्ट को कंट्रोल कर पाएगा हमारा AMC fighter jet ऐसे ही एक unmanned wingman को साथ लेकर उड़ेगा और उसे कंट्रोल कर पाएगा और उसे input दे पाएगा जिसकी मदद से ये unmanned wingman aircraft AMC fighter jet की missions के दुरान सहाईता कर पाएगा एक unmanned aircraft का फाइदा ये होगा कि इसको उड़ाने में एक human pilot की जूरुत नहीं होगी और उसे हमारे एक human pilot की जान को ख़दरा नहीं रहेगा इसके साथ ही एक unmanned तेजस aircraft बनाने में सस्ता होगा और इसे हम ज़्यादा बड़े स्तर पर produce कर पाएंगे क्योंकि एक unmanned तेजस को बनाने के लिए जो ज़्यादा equipment लगते हैं वो इस unmanned तेजस aircraft में नहीं लगेंगे एक unmanned तेजस aircraft में life sport systems नहीं होगे एक ejection seat नहीं होगी और इसके साथ ही दूसरे systems नहीं होगे जिसकी जगे पर एक बड़ा antenna लगा दिया जाएगा जो कि satellite navigation based commands को receive करेगा एक essay aircraft को line of sight से beyond operate करने के लिए एक ground based antenna और एक robust satellite navigation system चाहिए होगा essay systems को America ने develop किया है जिसकी मदद से वो अपने प्रेडर ड्रोन को operate करते हैं essay system को हमारे रुस्तम ड्रोन के लिए develop किया जा रहा है जो कि हमारे रुस्तम ड्रोन को 1000 km तक guide कर सकता है ये पहली बार नहीं है कि किसी manned fighter aircraft को एक unmanned drone में बदला जा रहा हो इससे पहले अमेरिका की air force अपने fighter jets को target drones में बदलती आई है इससे पहले उन्होंने अपने star fighter fighter jet को drones में convert किया था और इससे target practice के लिए इस्तिमाल किया था इसके बाद उन्होंने अभी F-16 aircraft को target drone में convert किया है इससे वो अपने air defense system की efficiency को test करते हैं और इसके साथ ही अपने crew को और अपने pilots को train करते हैं इसके साथ ही तेजस का एक unmanned variant बनाने के लिए उसके flight control system में बहुत बड़े बदलाब करने होंगे क्योंकि ये एक craft एक fly by wire system का इससे माल करता है तो इसको convert करने में ज्यादा मुश्किल नहीं आएगी क्योंकि fly by wire system pilot की उपर जादा load कम कर देता है और इसके साथ ही इस conversion में एक kill switch या flight termination system लगाना होगा जिससे एक craft को flight के दुरान ही destroy किया जा सके इसके साथ ही दूसरे telemetry sensors और systems लगाने होंगे अभी आपको बता दें कि जो पहले हमारे तेजस एक craft में flight control system लगाया गया है वो एक pilot की health को ध्यान में रहकर बनाया गया है और ये human errors को filter out करने के लिए भी बनाया गया है लेकिन जो unmanned तेजस होगा उसके लिए एक flight control system बिल्कुल नए तोर पर develop करना होगा इससे पहले चाइना की air force भी अपने J6 fighter aircraft और J7 fighter aircraft को drones में convert करती आई है और American experts भी ऐसा मानते हैं कि शायद चाइना future warfare में दूसरे देशों के air defense systems को खतम करने के लिए इनी unmanned fighter aircraft का इस्तिमाल करें जिससे उनके manned fighter aircraft जहाँ ज़्यादा advanced fighter aircraft बच जाएं और वो दुश्मन के air defense system को destroy कर दें यहाँ पर आपको बता दें कि जो ज़्यादा advanced air defense system होते हैं जैसे कि S-PRO 100 air defense system है उनको खतम करने की एक सबसे बड़िया टेकनीक suicide drone समझा जाते हैं जिसकी मदद से जहां तो आप छोटे suicide drone के इस्तिमाल से दुश्मन के air defense system को destroy कर दें जहां एक बड़े unmanned air craft के इस्तिमाल से दूसरे air defense systems की सारी missiles को ही खतम कर दें जहां दूसरे drones की मदद से उनकी सारी missiles को खतम कर दें जिससे वो पूरी तरह defense less हो जाए और उसके बाद आपका बड़ा strike package वहाँ पर move करकर उस air defense system को destroy कर दें इससे पहले हमारे तेजस air craft के लिए और हमारे aim sea fighter jet के लिए एक collision avoidance system बनाया जा रहा है जिसकी मदद से अगर पाइलेट भिहोशी की हाड़ात में चला जाता है तो हमारा ground control crew उस fighter air craft को control में ले सकता है और पाइलेट की जान को बहुत बढ़िया test bed हो सकता है जिसके इस्तिमाल से हम नए advanced air craft के लिए नए technology को test कर सकते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा aim sea mark 2 air craft unmanned और manned mode दोनों में काम करने वाला है aim sea mark 2 air craft को बिना pilot के भी उड़ाया जा सकेगा और एक pilot के साथ भी उड़ाया जा सकेगा और ऐसे एक craft को develop करने के लिए जो technology चाहिए होगी वो एक unmanned तेज़स एक craft के इस्तिमाल से ही test की जाएगी यहाँ पर आपको बता दें कि अभी लगबग सभी देशी ऐसे प्रोजेक्ट के उपर काम कर रहे हैं हमारा जो घातक UCAV प्रोजेक्ट है वो भी एक unmanned wingman के तोर पर ही काम करेगा और रशिया का अकोतनिक ड्रोन भी ऐसा ही एक प्रोजेक्ट है अभी HLB ऐसे ही unmanned wingman ड्रोन के उपर काम कर रहा है जो कि इससे एक अलग प्रोजेक्ट है बोजेक्ट ने भी अपना एक ऐसा है प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसके हाल ही में टेक्सी ट्राइल्स भी होए हैं जो कि एक unmanned wingman के तोर पर काम करेगा इसके साथ ही इस प्रोजेक्ट से हमारे तेजस प्रोग्राम से हमारे देश को मिली एक बड़ी advantage का पता चलता है वो यह है कि हमारे पास एक खुद का system होने की सबसे बड़ी advantage यह है कि हम उसे किसी भी तरीके से बदल सकते हैं और नई नई technologies को test कर सकते हैं ऐसा पहले इस्तिमाल किये जाने वाले विदेशी एक क्राफ्ट के साथ possible नहीं था यही करना है कि हमारे तेजस एक क्राफ्ट का successful होना हमारे देश में एक एक क्राफ्ट manufacturing और development ecosystem बनाएगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में अतना है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूरू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हिंद जै भारत